हेलो एवरीवन, मेरा नाम राघवेंद्र सिंह है और बच्चों इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर थ्री, जिसका नाम है atoms and molecules. इस चैप्टर में टोटल थ्री टॉपिक पढ़ेंगे बच्चों, जैसा कि आप सामने देख पा रहे हो। पहले टॉपिक में हम केमिकल कॉम्बिनेशन का लॉ क्या होता है और एटम क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। सेकंड टॉपिक में मॉलिक्यूल क्या होता है वो पढ़ेंगे और थर्ड टॉपिक में हम मॉलिक्यूलर मास और मोल कंसेप्ट के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज हम शुरू करते हैं इस चैप्टर को पहले टॉपिक से, जिसमें हमको law of chemical combination and what is an atom पढ़ना है। ठीक है, तो शुरू करें। चलिए प्रभु का नाम लेकर शुरू करते हैं और अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, बने रहिए। चलिए बच्चे, तो अगर मैं यहां आपको बताऊं लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन को पढ़ने से पहले एटम मैटर के बारे में जानना जरूरी है। जी हाँ, ये जो एटम वर्ड है ना, जिसको हम हिंदी में परमाणु भी कहते हैं, ये इसका कंसेप्ट क्या है, कहां से आया। ठीक है, तो इसके लिए हमारे जो एंशंट, एंशंट मतलब बहुत पुराने समय के जो इंडियन और ग्रीक फिलोसफर हैं, उन्होंने क्या बोला था, इसको समझना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो चाहे इंडिया के फिलोसफर हों चाहे ग्रीक फिलोसफर्स हों, सभी ने एक बात कॉमन कही, मतलब सभी की एक बातें समान थी। वो क्या थी कि मैटर जो है, कहीं ना कहीं जो मैटर है वो छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना है। ठीक है, तो जो आप सामने यहाँ पिक्चर में देख पा रहे हो ये क्या है, ये फिलोसफर्स हैं। जैसे यहाँ महर्षि कनड आप देख रहे हो, ये इंडियन फिलोसफर हैं, है ना। यहाँ आप देख रहे हो डेमोक्रिटस, ये है ल्यूसिपस, ये सभी, ये दोनों क्या हैं, ये ग्रीक फिलोसफर्स हैं, है ना, और ये इंडियन फिलोसफर्स। तो इंडियन और ग्रीक फिलोसफर्स ने मिलकर हम लोगों को एटम क्या होता है इसको बताने की कोशिश की और उनकी बातें ही बन गई क्या, फिलॉसफी, है कि नहीं। हम फिलॉसफी देते हैं किसी चीज पर, हम किसी को एक्सप्लेन करते हैं तो वो हमारी फिलॉसफी बन जाती है। तो एटम क्या होता है, इस पर फिलॉसफी किसने दी, इंडियन और ग्रीक फिलोसफर्स ने। और आज की नहीं, बहुत पहले। देख रहे हो, the idea of divisibility of matter, यानी मैटर को डिवाइड किया जा सकता है, उसे तोड़ा जा सकता है, ये बातें करने वाले लोग इंडियन और ग्रीक फिलोसफर्स थे। और उन्होंने कब कहा, आज नहीं, 500 बीसी, यानी बिफोर क्राइस्ट। ठीक है, क्राइस्ट जी का जो हम हिस्ट्री में समय बताते हैं ना एडी और बीसी में, तो बीसी से भी 500 साल पहले ये बातें कही गई थी। तो अब किसने क्या कहा, एक एक करके देख लेते हैं। ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले सामने कौन आए, महर्षि कनड। तो ये कौन, कहाँ के फिलोसफर हैं, इंडिया के फिलोसफर थे, है ना। तो महर्षि कनड जी ने क्या बोला, चलिए मैं आपको बताता हूं। वही लिखा है, an Indian philosopher Maharshi Kanada. Kanada ji ने क्या बोला, तो कनड जी ने ये बोला कि पदार्थ यानी मैटर, ठीक है, पदार्थ यानी कि मैटर किससे बना है? पदार्थ को अगर हम तोड़ते चले जाएं, तोड़ते चले जाएं तो अंत में एक इतना छोटा पार्टिकल मिलेगा जिसको और तोड़ा नहीं जा सकता, और उसी पार्टिकल को बोला क्या? परमाणु। जी हाँ, देखिए क्या लिखा है, अगर हम किसी भी मैटर को ब्रेक करते जाएंगे, जैसे मान लो ये पेन क्या है, मैटर है, और मैं इसको तोड़ता चला जा रहा हूं, ब्रेक करता चला जा रहा हूं, तो एक बार ब्रेक किया तो एक पेन से दो पेन के टुकड़े हो गए, और ब्रेक किया चार हो गए, तो मैं लगातार इसको तोड़ता चला जाऊं, ब्रेक करता जाऊं, तो फाइनली एक समय ऐसा आएगा कि ये पेन इतने छोटे पार्टिकल में टूट जाएगा जिसको और तोड़ा नहीं जा सकता, जिसे और डिवाइड नहीं किया जा सकता। ऐसा कहना था किसका? महर्षि कणाद जी का। और ऐसे वो पार्टिकल जिनको हम फर्दर ब्रेक नहीं कर सकते, उन्हीं पार्टिकल को महर्षि कणाद जी ने क्या नाम दिया? परमाणु। और यही पार्टिकल जिनको हिंदी में महर्षि कणाद जी ने परमाणु कहा, आगे चल के यही पार्टिकल क्या कहलाए? एटम। इसीलिए एटम और परमाणु एक ही चीज है। तो वही लिखा है अल्टीमेटली, अल्टीमेटली मतलब जब अगर हम मैटर को डिवाइड करते जाएंगे यानी ब्रेक करते जाएंगे, तो अल्टीमेटली यानी फाइनली एक ऐसा स्टेज, एक ऐसी अवस्था आएगी जिसमें we shall come across the smallest particle beyond which further division will not be possible. तो एक ऐसी स्टेज आएगी जिसमें हम फर्दर उस पार्टिकल को ब्रेक नहीं कर सकते, और फिर वो जो पार्टिकल है वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा परमाणु। उसी पार्टिकल को परमाणु कहा, ठीक है। और ये आइडिया, ये परमाणु का आइडिया सबसे पहले इंडियन फिलोसफर किसने दिया था? महर्षि कणाद जी ने दिया था, ठीक है। आगे चला जाए तो महर्षि कणाद जी ने क्या बोला, हमने पढ़ लिया, समझ लिया। आगे चलते हैं, अभी भी इंडियन फिलोसफर की कमी नहीं है। जी हाँ, यहाँ आप देख रहे हो एक और इंडियन फिलोसफर जिनका नाम क्या है, पाकुड़ा कट्टायम। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने ये फिलॉसफी दी, इनका कहना ये था कि मैटर कोई भी हो, सभी छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके ही बने होते हैं। वही लिखा है, elaborated this doctrine and said that these particles normally exist in a combined form which gives us various forms of matter. यानी कि यही पार्टिकल्स जो कंबाइंड फॉर्म में यानी मिलजुल कर क्या बना लेते हैं, मैटर बनाते हैं। यानी कहीं ना कहीं कणाद जी की बात और पकुड़ा कट्टायम जी की बात लगभग सेम है कि जो मैटर है वो पार्टिकल से मिलके बना है, पार्टिकल से कंबाइन होकर बना है, और अगर हम मैटर को ब्रेक करते जाएंगे तो एंड में बहुत छोटा पार्टिकल मिलेगा जिसे फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता, जो कि इंडिविजुअल होगा। और उन्हीं पार्टिकल को, कणों को महर्षि कणाद जी ने क्या बोला, परमाणु। ठीक है, तो यहाँ से क्या समझ में आ रहा है? परमाणु इंडिविजुअल है, उसको ब्रेक नहीं किया जा सकता, ऐसा महर्षि कणाद जी ने कहा था। लेकिन आगे चल के ये फेल हो गया। क्यों? क्योंकि हमको पता है कि एटम्स को ब्रेक करके हम अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ले सकते हैं कि नहीं, तो इसका मतलब एटम डिविजिबल है। ठीक है, ये तो अब पता चल रहा है, लेकिन उस समय जब हमको इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में नहीं पता था तो हम यही मानते थे कि एटम क्या है, इंडिविजुअल। ठीक है, और उसी को हिंदी में परमाणु कहा। ठीक है, तो ये बात हो गई इंडियन फिलोसफर ने। अब बात कर लेते हैं ग्रीक फिलोसफर्स की, है ना। तो ग्रीक फिलोसफर कैसे पीछे रहते, उन्होंने भी इस मुद्दे पर अपना कंसेप्ट, अपनी फिलॉसफी रखी। तो दो मेन ग्रीक फिलोसफर दो मेन है, एक है डेमोक्रिटस और दूसरे हैं ल्यूसिपस। तो डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस ने भी यही कहा जो महर्षि कणाद जी ने कहा था कि मैटर को अगर हम ब्रेक करते जाएँगे तो वो फाइनली इतने स्मॉल पार्टिकल्स में ब्रेक हो जाएगा कि वो स्मॉल पार्टिकल फर्दर ब्रेक नहीं किया जा सकता, यानी वो स्मॉल पार्टिकल क्या हो जाएगा, इंडिविजिबल हो जाएगा। और उसी स्मॉल पार्टिकल को डेमोक्रिटस ने क्या नाम दिया, एटम। तो इसका मतलब कि कणाद जी की बात और डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस जी की बात एक ही है, है ना, कि मैटर को हम ब्रेक करेंगे तो वो टूटता चला जाएगा और फाइनली एंड में एक ऐसा पार्टिकल मिलेगा जिसे फर्दर हम डिवाइड नहीं कर सकते। उसी पार्टिकल को कणाद जी ने परमाणु कहा और उसी पार्टिकल को डेमोक्रिटस ने क्या कहा, एटम कहा। इसका मतलब कि एटम इज इक्वल टू परमाणु। इसमें कोई डिस्कशन डिस्प्यूट की बात है नहीं है, बात तो एक ही है, है ना। तो यहाँ आपको ये दो ग्रीक फिलोसफर्स याद रखने पड़ेंगे, डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस। तो देखो अभी सिर्फ बातें हो रही हैं, एक्सपेरिमेंट से तो कोई प्रूव अभी कुछ नहीं हुआ है, बस इन्होंने एक थॉट रखा, एक सोच रखी कि ऐसा है। अब वो है या नहीं है उस समय तक एक्सपेरिमेंट से प्रूव नहीं हुआ था। ठीक है, तो फिर दुनिया को इन्होंने एटम के बारे में बता दिया। ये जितने भी इंडियन और ग्रीक फिलोसफर्स थे, इन्होंने जब अपनी फिलॉसफी रखी तो दुनिया को परमाणु यानी कि एटम के बारे में थोड़ा बहुत तो पता चल गया था, है ना। लेकिन उस समय तक जब ये महर्षि कणाद जी थे, डेमोक्रिटस थे, ल्यूसिपस थे, इन्होंने जब अपनी फिलॉसफी दी तब तक एलिमेंट कंपाउंड के बारे में बहुत कुछ पता नहीं था कि एलिमेंट क्या होता है, कंपाउंड क्या होता है, है ना, कुछ नहीं पता था। ये तो बहुत लेट पता चला। कब पता चला? एटीन सेंचुरी के आखिरी में, by the end of eighteen century Scientist recognise the difference between elements and compound. यानी कि महर्षि कणाद जी, ये डेमोक्रिटस जी, ल्यूसिपस जी, ये जितने भी इंडियन और ग्रीक फिलोसफर्स थे, इनको एलिमेंट कंपाउंड के बारे में और बाकी दुनिया के दूसरे लोगों को इनके बारे में कुछ नहीं पता था कि एलिमेंट और कंपाउंड के बीच में डिफरेंस क्या है। इन्होंने सिर्फ एटम पर, परमाणु पर अपना थॉट रखा है ना। वो तो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुए तब पता चला कि एलिमेंट अलग होता है, कंपाउंड अलग होता है, है ना। जैसे यहां आप देख रहे हो ये क्या है, सिल्वर। तो मैं आपसे पूछूं कि सिल्वर, सिल्वर क्या है, तो एलिमेंट है, है ना। और यहां आप क्या देख रहे हो, कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। तो कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन, जब ये तीन एलिमेंट आपस में रिएक्शन करके क्या बना रहे हैं, कंपाउंड बना रहे हैं, तो ये बन गया आपका कैल्शियम कार्बोनेट जो कि कंपाउंड है। तो ये कंपाउंड है और ये आपका एलिमेंट है। अब हमको पता है ना, लेकिन पहले नहीं पता था। ये बहुत लेट एटीन सेंचुरी के आखिरी तक तब जाकर पता चला, नहीं एलिमेंट अलग होते हैं, कंपाउंड अलग होते हैं। एलिमेंट आपस में मिलकर कंपाउंड बनाते हैं, है ना। जैसे कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन आपस में मिलकर कैल्शियम कार्बोनेट बनाया। कैल्शियम कार्बोनेट यानी जैसे कि लाइमस्टोन, तो ये चूने का पत्थर है कि नहीं। तो बस समझ में आया। चलिए आगे चला जाए, आगे चला जाए ना। चलिए, तो ये समझ में आ गया। अब फिर जब नए नए चीजें एक्सपेरिमेंट से प्रूव होने लगी साइंस में, तो फिर एक साइंटिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खासतौर से केमिस्ट्री में, ठीक है। तो एंटोनी एल लेवोजियर उनका नाम है। साइंस को भी हम फर्दर ब्रेक करते हैं बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री में। तो एंटोनी एल लेवोजियर, इनको फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जाता है, या कह लो फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने बाकी साइंटिस्ट के हेल्प से, यानी पूरी साइंटिस्ट की टीम थी, अलग-अलग देशों में अलग-अलग रिसर्च चल रहा था, ठीक है। और उन रिसर्चों का जो कंक्लूजन निकल के आया, वो कंक्लूजन दिया किसने, एंटोनी एल लेवोजियर ने। किस फॉर्म में, इन्होंने दो important law of chemical combination दिया, है ना। तो Antoine L Lavoisier laid the foundation of chemical sciences by establishing two important laws of chemical combination. तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन कितने हैं, दो। कौन कौन से, ये रहे। पहला लॉ है law of conservation of mass और दूसरा लॉ है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। ये दोनों लॉ क्या मिलकर कहलाते हैं, ये दोनों लॉ एक साथ लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन कहलाते हैं, जो कि किसने दिया था, एंटोनी एल लेवोजियर ने दिया था। लेकिन इस लॉ को देने में एंटोनी एल लेवोजियर को काफी दूसरे साइंटिस्ट लोगों ने भी हेल्प किया था, जैसे कि जोसेफ एल प्राउस्ट ने हेल्प किया था और भी साइंटिस्ट थे। तो अकेले मिलके नहीं दिया है, लेकिन सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन, योगदान इन्हीं का था। अब इन्हीं दोनों लॉ को हमको पढ़ना है, है ना। तो सबसे पहले कौन सा लॉ पढ़ेंगे? Law of conservation of mass पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, तो यहाँ आपको हेडिंग साफ साफ दिख रही है, law of conservation of mass. क्या कहता है ये लॉ? सिंपल, जितना मास केमिकल रिएक्शन के पहले था उतना मास बाद में भी होगा, यानी कि मास क्रिएट नहीं किया जा सकता, ना मास को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। जितना है उतना ही रहेगा, ना एक थोड़ा सा भी ज्यादा ना थोड़ा सा भी कम, है ना। तो वही लिखा है, law of conservation of mass states, states मतलब कहता है कि the mass can not neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. जब दो एलिमेंट आपस में केमिकल रिएक्शन करके कंपाउंड बना रहे हैं, ठीक है, यानी कि मान लो ए प्लस बी दो अलग अलग एलिमेंट हैं और इनके बीच में क्या हो रहा है, केमिकल रिएक्शन, और केमिकल रिएक्शन के वजह से एक नया कंपाउंड बन रहा है सी। तो मान लेते हैं कि ए दो ग्राम था, बी तीन ग्राम था, तो टोटल मास रिएक्शन के पहले कितना था, फाइव ग्राम, तो टोटल मास आफ्टर रिएक्शन भी कितना होगा, फाइव ग्राम, तो सी कितना बनेगा, फाइव ग्राम बनेगा। तो इसका मतलब law of conservation of mass follow हुआ और ये फॉलो होता है, है ना। तो जैसे अब यहां देख लो, यहां है मर्क्यूरी ऑक्साइड, ये कंपाउंड है, कितना ग्राम, सौ ग्राम, है ना। तो मर्क्यूरी ऑक्साइड जब डिकम्पोज हुआ, केमिकल रिएक्शन के कारण डिकम्पोज हुआ, तो क्या बना, मर्क्यूरी बना, ऑक्सीजन बना, मतलब दो एलिमेंट मिले। तो मर्क्यूरी कितना बना, 93 ग्राम, ठीक है, और ऑक्सीजन कितना बना, 7 ग्राम। तो पहले कितना मर्क्यूरी ऑक्साइड था, 100 ग्राम, और रिएक्शन के बाद, ये देखो ये केमिकल रिएक्शन का सिंबल है ना, केमिकल रिएक्शन के बाद मर्क्यूरी 93 ग्राम, ऑक्सीजन 7 ग्राम, इन दोनों को जोड़ोगे कितना आएगा, 100 ग्राम आएगा। तो यानी कि केमिकल रिएक्शन के पहले भी मास उतना था 100 ग्राम और केमिकल रिएक्शन के बाद भी मास 100 ग्राम है, यानी कि टोटल मास नहीं चेंज हो रहा है, ना बढ़ रहा है ना घट रहा है, है ना। बस यही तो है law of conservation of mass. समझ में आया? आगे चला जाए, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है ना। चलिए तो आगे चलते हैं। तो ये बहुत आसान है, ठीक है, किसी भी केमिकल रिएक्शन में, ये नहीं कि सिर्फ इसी केमिकल रिएक्शन में, किसी भी केमिकल रिएक्शन में मास क्रिएट या डिस्ट्रॉय नहीं होता, ठीक है। आप मास का जो क्वांटिटी है, मतलब मास जितना है उतना ही रहता है, total mass remains same in a chemical reaction, ठीक है। तो ये पहला लॉ तो हो गया, ठीक है। अब आते हैं दूसरे लॉ पे। दूसरा लॉ क्या था, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ठीक है। अब लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन क्या कहता है, Law of constant proportion ये कहता है कि किसी कंपाउंड में जो एलिमेंट हैं, क्योंकि मैंने अभी बताया है कि कंपाउंड कैसे बनते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट कैसे बना, कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन तीन एलिमेंट एक डिफिनिट रेशियो में मिले होंगे तब बना। तो ये लॉ यही कहता है कि कंपाउंड में जो एलिमेंट प्रेजेंट हैं, मौजूद हैं, वो एक डेफिनिट रेशियो में, एक डेफिनिट प्रोपोर्शन में मौजूद रहते हैं हमेशा, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि वो कंपाउंड बना कैसे है ना, the compound came from, who prepared it, ये मायने नहीं रखता, मतलब किसने बनाया, कहां से वो बना, है ना। अगर वो कंपाउंड बन गया, चाहे मैं बनाऊं चाहे मेरा दोस्त बनाए, है ना, मान लो मैं लैब में एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, ठीक है, और मेरा दोस्त भी किसी दूसरे लैब में एक्सपेरिमेंट कर रहा है, तो अगर वो भी पानी बना रहा है और अगर मैं भी पानी बना रहा हूं, तो आप बताओ पानी का फॉर्मूला क्या होता है? पानी का फॉर्मूला होता है H2O, है ना। तो हाइड्रोजन का मास, एटॉमिक मास कितना? वन, लेकिन कितने हाइड्रोजन है? दो, तो एक का वन दूसरे का भी वन, तो टोटल कितना हो गया? टू, है ना। और ऑक्सीजन का कितना होता है? सिक्सटीन। अब इन दोनों का मैं रेशियो लूं तो रेशियो, सबसे छोटा रेशियो कितना आएगा? टू इज टू सिक्सटीन, मतलब वन इज टू एट। तो इसका मतलब कि मैं लैब में, मान लो मैं लैब में पानी बना रहा हूं, मैंने हाइड्रोजन लिया, ऑक्सीजन लिया और फिर उसको मिलाकर पानी बना रहा हूं, और मेरा फ्रेंड किसी दूसरे केमिस्ट्री के लैब में वो भी पानी बना रहा है, तो उसका जो पानी बनेगा उसका भी फॉर्मूला H2O होगा, मैं जो पानी बनाऊंगा उसका भी फॉर्मूला H2O होगा, उसके पानी में भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच का जो रेशियो है, जो प्रोपोर्शन है, वो वन इज टू एट होगा। मैंने जो पानी बनाया, वाटर बनाया, उसमें भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच का जो रेशियो है वो वन इज टू एट होगा। मतलब वही मैं कह रहा हूं कि ये डिपेंड नहीं करता कि पानी कैसे बना, ठीक है, पानी किसने बनाया। अगर पानी है तो उसमें दो ही एलिमेंट होंगे, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, और उन दोनों का जो रेशियो होगा, प्रोपोर्शन होगा, वो भी हमेशा सेम होगा, यानी हमेशा वन इज टू एट होगा, हमेशा वही लिखा है, ठीक है, देख लो। तो हाइड्रो, अब आप कंफ्यूज मत होना कि हाइड्रोजन का दो क्यों लिखा, हाइड्रोजन का तो एटॉमिक मास वन होता है, तो वन होता है, लेकिन ऐसे कितने हाइड्रोजन है? दो है ना, तो एक का वन और दूसरे हाइड्रोजन का भी वन, तो टोटल कितना हो गया? टू, और ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है, तो जब हम इसका रेशियो लेंगे टू इज टू सिक्सटीन, तो उसको और छोटा कर सकते हैं, वन इज टू एट आ जाएगा। तो वही लिखा है कि in a compound such as water the ratio of mass, किसका रेशियो ले रहे हैं? मास का, तो mass of hydrogen to the mass of oxygen is always one is to eight whatever the source of water. यानी कि मैं तालाब का भी पानी ले लूं, मैं नदी का पानी ले लूं, है ना, मैं बाल्टी में रखा हुआ पानी ले लूं, पानी कहीं का भी हो, पानी का फॉर्मूला यही होगा, चाहे वो तालाब का पानी हो चाहे नदी का, और उस पानी के, अ, फॉर्मूले में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मास का रेशियो हमेशा वन इज टू एट होगा। यही लॉ होता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। समझ में आया? इसको मैं एक और एग्जांपल से, अ, एक्सप्लेन कर सकता हूं। तो मैंने वाटर का एग्जांपल लिया, अब यहां मैं दूसरे कंपाउंड का एग्जांपल लेता हूं। दूसरा कंपाउंड क्या है? एमोनिया। तो एमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है? एन एच थ्री, ठीक है, बहुत बढ़िया, एन एच थ्री। अब एमोनिया में मैं कौन-कौन से एलिमेंट दिख रहे हैं? नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के मास का मैं रेशियो निकाल लूं तो नाइट्रोजन का मास कितना होता है? 14, है ना। हाइड्रोजन का मास कितना होता है? 1, लेकिन कितने हाइड्रोजन है? 3। तो तीनों का अगर मैं 1 1 जोड़ूं, ऐड करूं तो कितना हो जाएगा? 3 हो जाएगा। तो ये कितना आया रेशियो? फोर्टीन इज टू थ्री। अब ये और डिवाइड हो सकता है और सिंपलर फॉर्म में नहीं हो सकता है, तो इसका मतलब यही होगा, ठीक है। अब चाहे अमोनिया मैं बनाऊं, मेरा दोस्त बनाए, कोई भी बनाए, ठीक है, अमोनिया में हमेशा जो नाइट्रोजन और ऑक्सी, अ, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के मास का रेशियो होगा वो हमेशा फोर्टीन इज टू थ्री होगा। यही लॉ है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। तो मैंने दो एग्जांपल से इसको एक्सप्लेन किया, एक वाटर के एग्जांपल से और एक अमोनिया के एग्जांपल से, कि हमेशा एलिमेंट किसी भी कंपाउंड में एक डिफिनिट रेशियो, एक डिफिनिट प्रोपोर्शन में ही पाए जाते हैं। और इसीलिए लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन का एक नाम और है, क्या? लॉ ऑफ डेफिनिट प्रोपोर्शन। तो कंफ्यूज मत होना कि लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन और लॉ ऑफ डेफिनिट प्रोपोर्शन एक ही लॉ के दो अलग-अलग नाम हैं, ठीक है, समझ में आ-, आया? और इसी, इसी लॉ को थोड़ा अलग तरीके से जोसेफ एल प्राउस्ट ने भी एक्सप्लेन किया। मैंने बोला था कि एंटोनी एल लेवोजियर को जो उन्होंने लॉ ऑफ Chemical Combination दिए, उसमें कई साइंटिस्ट लोगों ने हेल्प किए थे, उसमें से एक साइंटिस्ट ये भी थे, जोसेफ एल प्राउस्ट। तो इन्होंने इसी लॉ को थोड़ा अलग तरीके से एक्सप्लेन किया। In a chemical substance the elements are always present in a definite proportion by mass. Chemical substance जैसे कि पानी, तो किसी भी केमिकल सब्सटेंस जैसे हमने क्या लिया, पानी, जैसे हमने किसका लिया एग्जाम्पल, अमोनिया का, तो जो एलिमेंट होते हैं कंपाउंड में या केमिकल सब्सटेंस में, वो हमेशा एक डेफिनेट प्रोपोर्शन बाय मास में प्रेजेंट रहते हैं। मतलब उनका मास का जो रेशियो है वो हमेशा डेफिनेट यानी एक कांस्टेंट रहता है, बदलता नहीं है, ठीक है। तो हमने दोनों लॉ पढ़ लिए, law of conservation of mass और लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, या कह लो law of definite proportion. Clear? चलो आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं। यहां तो हमने एकदम अच्छे तरीके से पढ़ लिया, ठीक है। अब ये जितनी भी थ्योरी थी ना, फिलॉसफी, इंडियन फिलोसफर ने जो थ्योरी दी थी, महर्षि कणाद जी ने, फिर ग्रीक फिलोसफर थे डेमोक्रिटस और लूसिपस, उन्होंने जो थ्योरी दी थी, है ना, इन सारी थ्योरी को, फिलॉसफी को एक्सप्लेन किया किसने? जॉन डाल्टन ने, है ना। मतलब मान लो कि मैं कुछ कह रहा हूं, मतलब मैंने बोला x equal to Y. अब ऐसा क्यों है और उसको दूसरों लोगों को समझाने का काम वो कोई दूसरा आदमी कर रहा है। ठीक उसी तरह महर्षि कनड, डेमोक्रिटस, लूसीफर, इन्होंने यही बोला था ना कि मैटर को अगर हम ब्रेक करते जाएं तो फाइनली एक एंड में एक ऐसा स्मॉल पार्टिकल मिलेगा जो कि इंडिविजुअल होगा, जिसको फर्दर ब्रेक नहीं कर सकते, और वही पार्टिकल को कनद जी ने परमाणु कहा था और डेमोक्रिटस ने एटम कहा था। लेकिन इस फिलॉसफी को लोगों को एक्सप्लेन करने का काम किसने किया? जॉन डाल्टन ने। तो जॉन डाल्टन ने कुछ अपना नहीं दिया था, जो लोगों ने बोला उसी को एक साथ क्या कर दिया, कंबाइन कर दिया। जो इंडियन और ग्रीक फिलोसोफर ने जो फिलॉसफी दी थी उसी फिलॉसफी को एक जगह लिख दिया और लोगों को बताया, तो वही बन गया क्या, डाल्टन का एटॉमिक थ्योरी। क्योंकि भाई जो फिलॉसफी थी वो किसके बारे में थी, एटम के बारे में थी ना, कि मैटर को तोड़ेंगे तो एटम मिलेगा। तो बस इसीलिए तो वही लिखा है कि the appropriate explanation of these laws, मतलब जो फिलॉसफी थी और ये जो लॉ है ना, ये जो दो लॉ आपने पढ़े, इसका एक्सप्लेनेशन देने का काम ब्रिटिश केमिस्ट जॉन डाल्टन ने किया है ना। और उन्होंने इस आइडिया को पकड़ा कि हाँ एटम जो है वो इंडिविजुअल है, मैटर को डिवाइड किया जा सकता है, लेकिन मैटर को डिवाइड करते के बाद एंड में हमको क्या मिलेगा, एटम मिलेगा। और इस थ्योरी को उन्होंने यूज करके ये जो लॉ है उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है ना। तो जो मतलब जो थ्योरी निकल के आई सामने, जो एक्सप्लेनेशन निकल कर आया, किसका एक्सप्लेनेशन, जॉन डाल्टन का। तो जॉन डाल्टन का एक्सप्लेनेशन ही क्या कहलाया, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। तो अब हमको क्या पढ़ना है, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। लेकिन पहले ये देख लेते हैं क्या लिखा है यहाँ। He took the name, he मतलब John Dalton took the name atom. Atom किसने दिया था वर्ड, डेमोक्रिटस ने, ठीक है। तो उनका दिया हुआ एटम वर्ड यूज किसने किया, जॉन डाल्टन ने अपनी एक्सप्लेनेशन में, ठीक है। As given by Greek and said that the smallest particle of matter, यानी जॉन डाल्टन ने एटम वर्ड का यूज करते हुए ये बोला कि atom is the smallest particle of matter, है ना। His theory was based on the laws of chemical combination. तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पे बेस्ड उनकी थ्योरी थी और उन्होंने आइडिया लिया कहां से, एटम वाला आइडिया डेमोक्रिटस और बाकी फिलोसोफर से आइडिया लेकर एक्सप्लेनेशन दिया, और वही एक्सप्लेनेशन क्या कहलाया, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। अब डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी में किसके बारे में है, एटम के बारे में है बेसिकली, है ना। तो एक एक करके देख लेते हैं इसके मेन मेन पॉइंट्स क्या है। पहला क्या दिख रहा है, all matter is made up of very tiny particles called atoms which participate in chemical reaction. मतलब जितने मैटर हैं वो बहुत छोटे पार्टिकल से बने होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, atoms. और ये atoms ही हैं जो कि केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और नया सब्सटेंस बनाते हैं। जैसे कहने का मतलब यह है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या बना रहे हैं, पानी।
तो हाइड्रोजन क्या हो गया? हाइड्रोजन एक मैटर है, ऑक्सीजन एक मैटर है, है ना। और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो एटम है वो आपस में कंबाइन करके पानी बना रहा है, वाटर बना रहा है। यही कहना था डाल्टन का एटॉमिक थ्योरी में पहले पॉइंट में। समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं, दूसरा पॉइंट देख लेते हैं। अब जो एटम है, तो डाल्टन ने बोला कि एटम इतना छोटा है कि इसको डिवाइड नहीं किया जा सकता, तो इसीलिए इसको क्या कहा जाए गया, डाल्टन ने क्या बोला, इनडिविजिबल। तो atoms are indivisible particles, further divide नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बहुत छोटा है, बहुत छोटी चीज को डिवाइड कैसे करोगे, है ना। मैं कह रहा हूं आपको कि हाइड्रोजन गैस का जो, हाइड्रोजन गैस को चाकू से काट दो, काट पाओगे? नहीं काट पाओगे। क्यों? क्योंकि बहुत छोटा है, हमें दिखेगा भी नहीं कट रहा है कि नहीं कट रहा है, वही बात है। तो atoms are indivisible which can not be created और destroyed in a chemical reaction. ठीक है, मतलब एटम डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता ना क्रिएट किया जा सकता है। बस क्या होता है, एटम आपस में मिलकर नया सब्सटेंस या नया मैटर बनाते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। और ये बात भी जरूरी है कि एटम्स आर इंडिविजिबल। अब डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का तीसरा पॉइंट क्या कह रहा है, atoms of a given element are identical in mass and chemical properties. यानी एक ही एलिमेंट के कई सारे एटम हो सकते हैं। मान लो कि मैंने लिया कार्बन, है ना। अब कार्बन के मान लो तीन एटम है, कितने एटम? तीन एटम। तो तीनों हूबहू होंगे, सिमिलर होंगे, इनकी केमिकल प्रॉपर्टी भी सिमिलर होगी, इन एटम का मास भी क्या होगा, सेम होगा। यही है पॉइंट कि atom of given element are identical in mass and identical in chemical properties. ये नहीं कि इन दोनों कार्बन एटम का मास तो सेम है लेकिन तीसरे वाले का ज्यादा है या कम है, नहीं। अगर मेरे आंखों के सामने लाखों कार्बन के एटम्स हैं तो लाखों देखने में क्या है, हूबहू, सबका एटॉमिक मास सेम है, सभी की केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, कोई अंतर नहीं है, सब जीरोक्स कॉपी है, हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल है। ठीक है, चलो फिर आते हैं फोर्थ पॉइंट पे। Atoms of different element have different masses and different chemical properties. जी हाँ, अब मैं ऑक्सीजन के एटम से ऑक्सीजन के एटम से कार्बन एटम की तुलना करूं तो ऑक्सीजन का एटम कार्बन का एटम, क्या दोनों का मास सेम होगा? नहीं। दोनों की केमिकल प्रॉपर्टी सेम होगी? नहीं। तो वही लिखा है कि डिफरेंट एलिमेंट के जो एटम्स होते हैं उनका मास भी डिफरेंट होता है और केमिकल प्रॉपर्टी भी डिफरेंट होता है। ठीक है, फिर फिफ्थ पॉइंट क्या है, atoms combine in a ratio of small whole numbers to form compound. जैसे याद करो हमने लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन पढ़ा था कि वन is to eight ratio में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या होते हैं, कंबाइन करते हैं तो क्या बना रहे हैं, वाटर बना रहे हैं। तो एक्चुअली कंबाइन कर क्या रहा है, one is to eight ratio में क्या कंबाइन हो रहा है, एटम्स ही कंबाइन हो रहे हैं।
और क्या बना रहे हैं, वाटर बना रहे हैं। तो वही लिखा है ये कि हमेशा एक रेशियो में कंबाइन होते हैं, ठीक है। और सिक्स्थ पॉइंट था कि the relative number and kinds of atom are constant in a given compound. किसी कंपाउंड में जो रिलेटिव नंबर है, जैसे याद करो वन इज टू एट, तो वो नंबर हमेशा, रेशियो हमेशा एटम्स का क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है। समझ में आया? तो ये आपके सिक्स मेन पॉइंट्स थे डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के, ठीक है। आगे चला जाए, चलिए अब डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी जब हमने पढ़ ली तो मेन मुद्दा डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी आखिर किस बारे में थे, एटम्स के बारे में। तो एटम क्या होता है इसको समझ लेते हैं। जैसे इसको समझाने के लिए मैं एक बहुत ही सिंपल एग्जांपल लेता हूं जो हमारे डेली लाइफ से जुड़ा हुआ है। तो बच्चों यहाँ देखो, यहाँ आपको क्या दिख रहा है, ब्रिक, ईंट, ठीक है। घर बनाना होता है तो ईंट को सीमेंट से जोड़ते हैं तो क्या बनता है, दीवार। दीवार खड़ी होती है, चार दीवार खड़ी हो जाए तो कमरा बन जाता है, और फिर ऐसे कई कमरे मिलकर घर बन जाता है। तो घर का, घर एक बड़ी यूनिट है, लार्ज यूनिट है, तो घर का एक छोटी यूनिट क्या कहलाएगी, वो हो गई ब्रिक। तो जैसे घर कई सारे ब्रिक से मिलके बना है, उसी तरह सेम जो मैटर है वो छोटे-छोटे एटम से मिलके बना होता है। यानी कि किसी भी मैटर का बिल्डिंग ब्लॉक क्या है, किसी भी मैटर का बिल्डिंग ब्लॉक एटम्स होते हैं। ठीक उसी तरह कि जैसे घर का बिल्डिंग ब्लॉक क्या होता है, ईंट, ब्रिक, है ना। यहां मैं लिख देता हूं ब्रिक। तो कई सारे ब्रिक को जोड़ते चले जाओ, क्या मिल जाएगा, बिल्डिंग मिल जाएगा या घर मिल जाएगा। उसी तरह कई सारे एटम्स को जोड़ते चले जाओ, क्या मिल जाएगा, मैटर मिल जाएगा। जैसे यहां मैंने कौन सा मैटर लिया है, कोयला, कोल। तो कोल किससे बना है, कोल एक मैटर है, बना किससे है, बहुत सारे एटम से। ठीक उसी तरह जैसे घर कई सारे ईंटों से मिलके बना होता है। ये लॉजिक क्लियर हुई? चलिए अब ये लॉजिक क्लियर हो गई तो अब आगे चलते हैं, ठीक है। एटम्स के बारे में हमने थोड़ा तो पता लगा लिया। अब एटम बड़े कितने होते हैं, तो बच्चों यहां जरा ध्यान से देखो, ये एक एटम दिख रहा है आपको, है ना। तो जो एटम होता है, जैसे यहां देखो ध्यान से, ये एटम है ना। अब इसी एटम को इस तरीके से अगर हम गोला बना दें तो ये इस तरीके से बन जाएगा, है कि नहीं? बिल्कुल। अब देखो एटम कोई भी हो, सेंटर में न्यूक्लियस होता है, है ना। तो उसी न्यूक्लियस के सेंटर से जो सबसे आउटर मोस्ट शेल है उसके बीच का ये शेल है, आउटर मोस्ट शेल, और ये एटम का जो न्यूक्लियस है उसका सेंटर, तो इसके बीच की जो डिस्टेंस है यही तो कहलाएगी एटॉमिक रेडियस, है ना। देखो ये एक हाइड्रोजन का एटम, जैसे हाइड्रोजन गैस है, तो हाइड्रोजन गैस कैसे बना है? हाइड्रोजन के दो एटम आपस में बॉन्ड बनाते हैं तो बन जाता है हाइड्रोजन गैस। तो हाइड्रोजन के दो एटम है ना, एक एटम ये, एक एटम ये। अब इस सिर्फ एक एटम को देखो, ये हाइड्रोजन का सिर्फ एक एटम है, तो हाइड्रोजन के एटम में न्यूक्लियस होगा, उस न्यूक्लियस के सेंटर से, उस न्यूक्लियस के सेंटर से आउटर मोस्ट शेल की जो दूरी है, डिस्टेंस है, वही तो एटॉमिक रेडियस है। और ये जो रेडियस होता है ये लगभग कितना होता है, इसको मेजर किया जाता है नैनोमीटर में। अब नैनोमीटर कितना बड़ा कितना छोटा, तो उसका आइडिया इससे लगेगा कि एक मीटर में टेन की पावर नाइन नैनोमीटर होते हैं। तो बड़ी यूनिट क्या है, मीटर। जैसे एक मीटर में, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर है ना। उसी तरह एक मीटर में टेन की पावर नाइन नैनोमीटर, यानी नैनोमीटर बहुत छोटी यूनिट है और मीटर बहुत बड़ी यूनिट है। तो एटम छोटा ही तो होता है, आंखों से दिखाई देता है क्या? अभी तक यही तो पढ़ रहे थे कि तोड़ते जाएंगे मैटर को तो इतना छोटा, इतना छोटा कि आंखों से देखा नहीं जा सकता, ऐसा पार्टिकल मिलेगा, उसी को एटम बोला गया। तो कितना छोटा है ये? इतना छोटा होता है कि जो एटम का रेडियस है उसको हम मीटर में नहीं नापते, बहुत छोटा है, किसमें नापते हैं? नैनोमीटर में। तो एक मीटर में टेन की पावर नाइन नैनोमीटर होता है, तो एक नैनोमीटर में फिर टेन की पावर माइनस नाइन मीटर होगा। तो ये कन्वर्जन आपको याद होना चाहिए, है ना। और ये भी पता होना चाहिए किसी भी एटम का जो रेडियस है वो हम किस में मेजर करते हैं, नैनोमीटर में मेजर करते हैं। यूनिट याद होनी चाहिए और कन्वर्जन भी याद होना चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब आजकल के जो मॉडर्न डे एलिमेंट्स हैं, ठीक है, और उन एलिमेंट्स के जो atoms हैं, तो उनका कोई सिंबल है क्या? क्या उनका कोई पहचान है क्या? तो पहचान तो है, है ना। वही पहचान के बारे में आइए पढ़ते हैं। ठीक है, तो जरा यहां देखिए, सबसे पहले एटॉमिक थ्योरी किसने दी? एटॉमिक थ्योरी तो डाल्टन ने दी। तो डाल्टन ही वो पहले साइंटिस्ट भी थे जिन्होंने एलिमेंट का क्या देना शुरू किया, सिंबल। अब देखो बच्चों, एलिमेंट्स किसके बने होते हैं? एलिमेंट्स भी मैटर ही हैं, और मैटर किसका बना होता है? एटम का। तो इसका मतलब एलिमेंट भी किसका बना है? एलिमेंट भी एटम का बना है। तो जो एलिमेंट है उसका कोई सिंबल सबसे पहले अगर दिया तो वो कौन थे? Dalton. Dalton was the first scientist to use the symbol for elements in a very specific sense. अब आपको ये क्यों दिमाग में क्वेश्चन उठ रहा है क्या कि आखिर ये सिंबल देने की जरूरत क्या है? हम रास्ते में जाते हैं, हम रेड सिग्नल देखते हैं, हम समझ जाते हैं क्या, हाँ, कि रुकना है। ग्रीन सिग्नल देते हैं, चलना है। तो सिंबल बहुत कम समय में हमको जानकारी दे देता है, इंफॉर्मेशन दे देता है, है ना। तो अगर मैं हाइड्रोजन बोलूं, समय लग रहा है, लेकिन हाइड्रोजन की जगह डाल्टन ने क्या किया, हाइड्रोजन का एक सिंबल बना दिया।
तो जैसे ही आप सिंबल देखोगे तुरंत समझ जाओगे कम समय में, अच्छा ये किस एलिमेंट की बात हो रही है, हाइड्रोजन की बात हो रही है। तो इस तरीके से अलग कुछ कुछ एलिमेंट्स का डाल्टन ने क्या किया, सिंबल दिया। लेकिन ये सिंबल आजकल यूज नहीं होता है, क्योंकि अब तो आईयूपीएसी का सिंबल यूज होता है, ठीक है। लेकिन आईयूपीएसी ने सिंबल देना बाद में स्टार्ट किया। सबसे पहले ये परंपरा, ये कल्चर शुरू किसने किया, डाल्टन साइंटिस्ट ने। तो एक बार आप यहाँ टेबल देख रहे हैं ना, इसमें अलग-अलग एलिमेंट्स के अलग-अलग सिंबल हैं जो कि दिए किसने, डाल्टन जी ने, ठीक है, ताकि काम आसान हो जाए। कौन हाइड्रोजन बोले लिखे, उससे आसान है कि मैं हाइड्रोजन की जगह अगर ये बना दूं तो तुरंत कोई भी समझ जाएगा कि ये क्या है, हाइड्रोजन है, है ना। ये बना दूं तो फास्फोरस है, ऐसा बना दूं तो सल्फर है, ठीक है। समझने के लिए, समय बचाने के लिए ऐसा किया गया, ठीक है। लेकिन समय के साथ डाल्टन का ये जो सिंबल था वो यूज में, चलन में नहीं आया, मतलब वो इसको यूज नहीं करते, ठीक है। अब देखो, अब जो यूज करते हैं वो कौन सा यूज करते हैं, आईयूपीएसी वाला यूज करते हैं सिंबल, ठीक है। लेकिन उसके पहले ये भी जान लो कि ऐसे कई एलिमेंट्स हैं ना जिनका नाम कहाँ खोजे गए उसके नाम पे पड़ा, कैसा कलर है ऐसे भी पड़ा। जैसे कि आप देख रहे हो कॉपर, कॉपर का बहुत ज्यादा खदान में, मतलब बहुत ज्यादा ओर पाया जाता है किस देश में, साइप्रस देश में, है ना। तो साइप्रस देश, जैसा कि आप यहां देख रहे हो, साइप्रस देश में आप जाओगे, कंट्री में जाओगे ना, साइप्रस क्या है, कंट्री है, और इस कंट्री में जाओगे तो कॉपर की बहुत सारी माइंस, खदानें मिलेंगी, जहां भंडार है, भरपूर मात्रा में कॉपर है। तो कॉपर का नाम कंट्री के नाम पे पड़ा है, ठीक है। तो the name of element were derived from the name of the place where they were found for the first time, यानी कि साइप्रस कंट्री में सबसे पहली बार कॉपर खोजा गया था, इसीलिए इसका नाम इस कंट्री के नाम पर, प्लेस के नाम पे पड़ा, ठीक है। तो इसका मतलब कुछ एलिमेंट कैसे नाम पड़ा है, उनका प्लेस के नाम पे पड़ा है। लेकिन कुछ एलिमेंट जैसे कि गोल्ड, गोल्ड का नाम प्लेस पे ना पड़ के कलर पे पड़ा है। तो गोल्ड का कलर क्या होता है, येलोइश होता है ना, शाइन करता है, तो इसीलिए उसका नाम क्या पड़ा, गोल्ड। तो gold was taken from the English word meaning yellow. तो किसका कलर पे नाम पड़ गया, किसी का प्लेस के नाम पे पड़ गया, है ना। अब आईयूपीएसी ने, मतलब दुनिया भर के जो केमिस्ट्री के साइंस, मतलब वैज्ञानिक थे, साइंटिस्ट थे, उनको ये पता चल गया कि अगर कोई एक इंस्टीट्यूशन, एक संस्था नहीं बनाएंगे तो दुनिया के सभी लोग अपने अपने तरीके से सिंबल देने लगेंगे। मतलब कोई बोलेगा कि मैं हाइड्रोजन को ऐसे लिखूंगा, है ना, कोई बोला कि मैं हाइड्रोजन को ऐसे लिखूंगा, कोई बोला कि हाइड्रोजन को मैं ऐसे लिखूंगा सिंबल। तो अब किसका सिंबल सही माना जाए, अब तो कंफ्यूजन हुआ। तो इसीलिए साइंटिस्ट लोगों ने यह समझा कि नहीं, हमको क्या करना पड़ेगा, हमको क्या करना पड़ेगा, हमको एक संस्था बनानी पड़ेगी जो ऐसा सिंबल दे जो कि पूरी दुनिया में क्या हो, एक जैसा हो, चाहे वो किसी भी कंट्री का पर्सन हो, वो सिंबल से समझ जाए कि किस एलिमेंट की बात हो रही है, है ना। तो फिर वो संस्था बनाई गई, कौन सी? आईयूपीएसी। पूरा नाम क्या है? International Union of Pure and Applied Chemistry, ठीक है। अब ये एक इंटरनेशनल साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम क्या है? जिसका काम है एलिमेंट्स का नाम रखना, एलिमेंट्स को सिंबल देना, यही इसका काम है। तो कोई भी एलिमेंट अगर दुनिया में खोजा गया तो उसका नाम हम लोग नहीं रख सकते, उसका नाम, उसका सिंबल कौन डिसाइड करेगा? आईयूपीएसी डिसाइड करेगी, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं। तो आईयूपीएसी ने जो भी एलिमेंट्स के सिंबल रखे हैं वो कई बेसिस पे रखे हैं। जैसे पहला बेसिस है कि ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जिनका नाम इंग्लिश का जो पहला, जो उनका इंग्लिश का नाम है, है ना, उसके पहले इंग्लिश के नेम के पहले लेटर, ठीक है, या तो फर्स्ट और second letter, first two letter से लेकर बनाया गया है। जैसे मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को इंग्लिश में क्या लिखते हैं? हाइड्रोजन को इंग्लिश में इस तरीके से लिखते हैं, है ना। तो ये हाइड्रोजन का इंग्लिश नाम है। इस इंग्लिश नेम का पहला लेटर कौन सा है? अल्फाबेट। तो पहला है एच, तो आईयूपीएसी ने हाइड्रोजन का सिंबल क्या बना दिया? एच, है ना। तो यहां तो first alphabet, first letter use हुआ है। लेकिन जैसे कि एल्यूमिनियम है, तो एल्यूमिनियम का इंग्लिश नेम क्या होता है? A L U M I N I U M. तो इस ने इंग्लिश नाम का जो पहला दो लेटर है ए एल, वो बना दिया क्या? एल्यूमिनियम का सिंबल। सिंबल मतलब चिन्ह, है ना। तो कहीं जगह पहला लेटर यूज हुआ है और किसी किसी एलिमेंट का जो सिंबल है उसमें उसके इंग्लिश नेम के फर्स्ट टू लेटर का यूज हुआ है। और जहां भी फर्स्ट टू लेटर का यूज हुआ है वहां हमेशा पहला लेटर कैपिटल होगा और दूसरा लेटर स्मॉल होगा। इसीलिए जैसे कोबाल्ट है, तो कोबाल्ट का इंग्लिश नेम क्या है? C O B A L T, क्योंकि ये सभी इंग्लिश के अल्फाबेट है ना। अब कोबाल्ट में आईयूपीएसी ने सिंबल कैसे दिया? तो जो पहले फर्स्ट टू लेटर है, तो फर्स्ट टू लेटर क्या है? सी और ओ। तो यहां दो लेटर है, तो यहां पहला क्या होगा? हमेशा कैपिटल होगा और दूसरा स्मॉल होगा। हम ऐसे नहीं लिख सकते, गलत है ये। और जहां सिर्फ एक लेटर है वो कैपिटल होगा, और जहां दो हैं तो वहां पहला कैपिटल और दूसरा वाला स्मॉल होगा। एक तरीका ये था, ठीक है। अब आगे चलते हैं।
क्लियर? अब देखो कुछ एलिमेंट्स का सिंबल कैसे रखा गया, उनके इंग्लिश नेम के पहले लेटर और पहले के बाद कोई भी लेटर का यूज किया गया, सेकेंड थर्ड फोर्थ कोई भी लेटर का यूज करके सिंबल बनाया गया। जैसे कि क्लोरीन है तो क्लोरीन को इंग्लिश में इस तरीके से लिखते हैं C H L O R I N E. अब इसका सिंबल देखो क्या है, सी एल। सी एल मतलब कि पहला लेटर और तीसरा लेटर, तो पहले और पहले के अलावा कोई भी लेटर लेकर बनाया गया है। ऐसे कई सारे एलिमेंट हैं, जैसे जिंक जेड I N C, तो पहला लेटर और तीसरा लेटर, तो यहाँ पहला तीसरा है, यहाँ भी पहला तीसरा है, है ना। ऐसे बहुत सारे। समझ में आया है कि नहीं? तो आपको ये तरीका भी याद होना चाहिए कि इस तरीके से भी आईयूपीएसी ने कुछ एलिमेंट्स का सिंबल दिया है, ठीक है। और ऐसे कई सारे एलिमेंट्स हैं, ऐसे कई सारे एलिमेंट्स हैं जिसमें कि जो उनका लैटिन, जर्मन या ग्रीक नेम है उसका यूज किया गया। आईयूपीएसी ने ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जिनका जो नाम है, सिंबल है, नाम नहीं सिंबल, वो उनके लैटिन, जर्मन और ग्रीक नेम से सिंबल बनाया है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आयरन को हम लैटिन भाषा में क्या कहते हैं, फेरम। तो आयरन का जो सिंबल है Fe, वो उसके इंग्लिश नेम से नहीं आया है। इंग्लिश में तो आयरन को I R O N लिखते हैं, तो इसमें कहीं आपको F दिख रहा है, कहीं E दिख रहा है, कहीं नहीं दिख रहा है। तो फिर आयरन का सिंबल Fe कैसे बना? तो आयरन का सिंबल Fe इस तरीके से बना कि हमने आयरन नहीं यूज किया। आईयूपीएसी ने क्या किया, आयरन को लैटिन भाषा में क्या कहते थे, फेरम। तो यहां से पहला और दूसरा लेटर ले लिया F और E, तो बन गया आयरन का सिंबल Fe। तो यहाँ इसके लैटिन नाम का यूज हुआ है। उसी तरह सोडियम का लैटिन नाम नाइट्रियम था, तो इसीलिए नाइट्रियम का Na लिया तो बन गया सोडियम का सिंबल। उसी तरह पोटेशियम का लैटिन नाम क्या था, कैलियम, तो यहां से क्या ले लिया, K ले लिया, तो पोटेशियम का सिंबल क्या बन गया, K बन गया। तो ऐसे बहुत सारे बेसिस पर आईयूपीएसी ने एलिमेंट्स का नाम रखा है। किसी में फर्स्ट अल्फाबेट, किसी में फर्स्ट टू अल्फाबेट, किसी में फर्स्ट अल्फाबेट मतलब फर्स्ट लेटर और कोई भी दूसरा लेटर, ठीक है, और किसी का लैटिन नेम से लेटर उठाकर सिंबल बना दिया, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। Therefore each element has a name and unique chemical symbol. तो इससे देखो यूनिकनेस आ गई, कंफ्यूजन नहीं है। अगर मैं सी लिख रहा हूं तो आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे कि ये हाइड्रोजन है क्या, कि ऑक्सीजन है क्या, फ्लोरीन है क्या, नहीं, सी मतलब कार्बन। तो हमने फिक्स कर दिया ना, आईयूपीएसी ने फिक्स कर दिया। और अगर आईयूपीएसी नहीं होती तो कोई कार्बन बोल रहा है, कोई ऐसा लिख रहा है, कोई ऐसा लिख रहा है, और दोनों लड़ रहे हैं, नहीं मेरा सही है, नहीं मेरा सही है, गलत होता ना। इसलिए कंफ्यूजन दूर करने के लिए और आपसी विवाद डिस्प्यूट को खत्म करने के लिए आईयूपीएसी ने बोला कि कोई डिसाइड नहीं करेगा, मैं डिसाइड करूंगा। ठीक है, चलिए, तो जब आईयूपीएसी ने डिसाइड किया तो यहां आप टेबल में क्या देख रहे हो, कुछ एलिमेंट्स के सिंबल देख रहे हो जो आपको पता होना चाहिए, है ना। एल्यूमिनियम का एल है, आर्गन का एआर है, गोल्ड का एयू है, सिल्वर का एजी होता है, आयरन का अभी आपको बताया फेरम से एफई बना है, है ना, मैग्नीशियम का एमजी है, यूरेनियम का यू है, जिंक का जेडन है, है ना, कैल्शियम का सीए है, यानी कैल्शियम में first two alphabet letter use किया गया है, कार्बन का सिर्फ सी है, केवल फर्स्ट लेटर यूज किया गया है। तो यार टेबल देख पा रहे हो, ये याद होना चाहिए, एक बार में याद नहीं होगा, बार बार जितने बार आप इसका रिवीजन करोगे उतने बार रिवाइज होगा, क्योंकि देखो ये बेसिक है, ये आपको आगे भी दूसरे क्लासेस में भी, हायर क्लासेस में भी मदद करेगा, है ना। अब कार्बन का सिंबल नहीं पता सी, तो फिर क्या पता, तो फिर आपको जब बोला जाएगा मीथेन लिखो तो मीथेन कार्बन से ही तो बना होता है, सी एच फोर। तो आपने सी क्यों लिखा, क्योंकि आपको पता है कार्बन का सिंबल क्या होता है, सी होता है। तो ये सिंबल याद होने चाहिए, ठीक है। तो एलिमेंट एलिमेंट बने होते हैं एटम से, और हर एलिमेंट का आईयूपीएसी ने दे रखा है सिंबल। अब क्योंकि एलिमेंट बने होते हैं एटम से, तो एटम का कोई मास भी तो होता होगा, और एटम के मास को ही तो क्या कहते हैं, एटॉमिक मास। अब जो एटॉमिक मास है, एटॉमिक मास जो है उसको पहले एएमयू के यूनिट में लिखते थे। जैसे मान लो आपको किलोग्राम मास लिखना है, सिंपल मास, किसी भी हमारे डेली लाइफ में हम कुछ खरीदते हैं, है ना, कुछ वस्तु को, सब्सटेंस को उठाते हैं, तो उसका कुछ मास होता है, 12 ग्राम, 50 किलोग्राम। तो हम मास को ग्राम या किलोग्राम में लिख रहे हैं ना, तो ये तो यूनिट है। तो उसी तरह एटॉमिक मास को अगर लिखेंगे तो किलोग्राम और ग्राम में नहीं लिखते, किसमें लिखते हैं, पहले एएमयू में लिखा जाता था, यानी एटॉमिक मास यूनिट, लेकिन अब ये बंद हो गया और एएमयू में ना लिखकर अब हम यू में लिखते हैं। जैसे मुझे हाइड्रोजन का एटॉमिक मास बोलना होगा तो मैं क्या बोलूंगा, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास वन यू, है ना। ऑक्सीजन का बोलना होगा एटॉमिक मास तो मैं बोलूंगा सिक्सटीन यू. कार्बन को बोलना होगा एटॉमिक मास तो मैं क्या बोलूंगा, कार्बन का एटॉमिक मास बोलूंगा ट्वेल्व यू, ठीक है। तो एटॉमिक मास की जो यूनिट होती है, जो पहले एएमयू हुआ करती थी, अब वो बदल गई है, अब जो नई यूनिट है वो है यू। तो आपको आगे यू लगाना पड़ेगा, है ना। आप सिर्फ हाइड्रोजन के आगे वन नहीं लिख सकते, गलत, वन के साथ यू लिखना जरूरी है। समझ में आया? चलिए, तो इसीलिए अब देखो हर चीज कंपैरिजन पे बेस्ड होती है, है ना। जैसे दस किलो, एक एक किलो के दस टुकड़े ले लूं तो दस किलो बन गया। तो मेरा रेफरेंस क्या था, मेरा रेफरेंस था एक किलो, ठीक है। अब मान लो कि मुझे पचास किलो या दस किलो नापना था, तो मैंने दस किलो के मैंने क्या किया, एक एक किलो के दस टुकड़े ले लिए और उससे नाप लिया। तो मेरा फायदा यह है कि मुझे दस किलो नापना है तो भी नाप लूंगा, पांच किलो नापना है तो भी नाप लूंगा, दो किलो नापना है तो भी नाप लूंगा, एक किलो नापना है तो भी नाप लूंगा, है ना। तो छोटे यूनिट का यही फायदा होता है, ठीक है, कि आपको एक किलो नापना था तो आपने सब्जी वाले को देखा है, आप जब सब्जी खरीदते हो ठेले से, है ना, तो वो बटखरा रहता है, वो बटखरे में उसने क्या करता है, वो बटखरा लोहे का होता है ना, वन केजी का, टू केजी का, फाइव हंड्रेड ग्राम का, वो उसको तराजू में रखता है और फिर तौलता है और फिर आपको दे देता है, ठीक है। तो वो छोटे छोटे क्या है, यूनिटी तो है कंपेयर करने के लिए। तो पहले ऑक्सीजन का यूज किया करता हुआ करता था, लेकिन बाद में 1961 में, ठीक है, एक universal accepted atomic mass unit जो रेफरेंस के लिए बना, वो क्या बना, कार्बन 12 आइसोटोप। मतलब कार्बन 12 आइसोटोप को स्टैंडर्ड मान लिया गया और बाकी जितने भी दूसरे एलिमेंट के एटम हैं उनका मास बताने के लिए हम किसका रेफरेंस लेते हैं, हम कार्बन 12 आइसोटोप का रेफरेंस लेते हैं। मतलब कि जैसे एक तरबूजा तरब, तरबूजा है, ठीक है, एक बड़ा तरबूजा है, कितने ग्राम, कितने किलो का, मान लो 12 किलोग्राम का है, होता नहीं है 12 किलोग्राम तो बहुत हो गया, लेकिन मान लो एक बड़ा तरबूज का फल है 12 किलोग्राम का। अब मैंने इसके 12 टुकड़े कर दिए, कितने, 12 पीसेस, है ना। तो हर एक पीस कितने किलो का, एक केजी का। ठीक उसी तरह, ठीक उसी तरह कार्बन को, एक मिनट, ठीक उसी तरह कार्बन 12 आइसोटोप का हमने एटॉमिक मास कितना ले लिया, 12U। अभी मैंने बोला कि एटॉमिक मास किसमें लिखते हैं, 12U। अब हाइड्रोजन कार्बन के एटम से 12 टाइम्स हल्का है, तो अगर कार्बन के एटम का मास 12U है तो हाइड्रोजन जो कि 12 गुने हल्का है, तो फिर हाइड्रोजन का कितना होगा, तो इसका 1/12 करेंगे तो 12U का 1/12 कितना आएगा, 1U आएगा, तो हाइड्रोजन का निकल गया। तो इसका मतलब किसी भी दूसरे एलिमेंट के एटम का मास निकालने के लिए हमने रेफरेंस क्या लिया, हमने कंपैरिजन किससे किया, कार्बन के 12 आइसोटोप से। तो यही आपको याद रखना है कि एटॉमिक मास के लिए निकालने के लिए हम जो स्टैंडर्ड यूज करते हैं रेफरेंस, वो क्या यूज करते हैं, वो हम कार्बन 12 आइसोटोप यूज करते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है कि ऑक्सीजन यूज करते हैं, कार्बन यूज करते हैं, कार्बन में 12 यूज करते हैं, 13 यूज करते हैं, 14 नहीं, कार्बन 12 यूज करते हैं। ठीक है, समझ में आया। तो वन एटॉमिक मास यूनिट एटॉमिक मास यूनिट यानी एएमयू, जो कि अब क्या बन गया है, यू, ठीक है। तो वन यू जो पहले वन एएमयू था अब वो वन यू कहला रहा है। तो उसका मतलब क्या था? उसका मतलब यही था कि कार्बन ट्वेल्व आइसोटोप के मास का वन ट्वेल्थ मास वन यू कहलाएगा। तो हम जब हाइड्रोजन का वन यू लिख रहे हैं एटॉमिक मास, तो इसका मतलब यह है कि कार्बन ट्वेल्व के आइसोटोप का जो मास है कितना, ट्वेल्व यू, उसका ट्वेल्व टाइम्स कम। तो ट्वेल्व यू का ट्वेल्व टाइम्स कम करोगे तो वन बाई ट्वेल्व कर दोगे, तो ट्वेल्व यू का one by twelve one U आएगा। तो ये हो गया, है ना, समझ में आया? चलिए, मतलब इसको दूसरे तरीके से मैं बोलूं कि हाइड्रोजन के एटम के कंपैरिजन में कार्बन का जो एटम है वो ट्वेल्व टाइम्स हैवी है, ठीक है। चलो, अब यहां आप टेबल में क्या देख रहे हो, बहुत सारे एलिमेंट का एटॉमिक मास जिसको लिखा किसमें जाता है, यू में। हाइड्रोजन का वन यू, कार्बन का ट्वेल्व यू, हाइड्रो नाइट्रोजन का फोर्टीन यू, ये याद होना चाहिए। Oxygen sixteen U, sodium twenty three U, magnesium twenty four U, है ना, sulphur thirty two U, chlorine thirty five point five U, calcium forty U. तो अब अगर आपको ऑक्सीजन का पता चल गया सिक्सटीन यू, तो मैं ऑक्सीजन बोल रहा हूं तो एक ऑक्सीजन, लेकिन जब मैंने ऑक्सीजन गैस कहा तो ऑक्सीजन गैस तो O2 होता है, तो फिर इसका मास कितना हो जाएगा? अब ये एटम नहीं रहा, अब ये मॉलिक्यूल हो गया है। तो दो ऑक्सीजन है ना, तो सोलह यू प्लस सोलह यू, ये क्या हो जाएगा, बत्तीस यू, ठीक है, ये याद रहेगा ना। तो इस तरीके से हमने एटॉमिक मास भी पढ़ लिया है ना। तो थैंक यू सो मच बच्चों पढ़ने के लिए। इसी तरह हमारे साथ पढ़ते रहिए, Adda247 class 9 and 10 के साथ जुड़े रहिए, हम आपको पढ़ाते रहेंगे, डाउट क्लियर करते रहेंगे। Thank you so much.